नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि गुरु सभी ग्रहों में सबसे ज़्यादा शुभ ग्रह माने जाते हैं और गुरु का गोचर हम सबके जीवन में बहुत ही ज़्यादा महत्व भी रखता है, क्योंकि हमारे जीवन के सभी शुभ कार्यों में गुरु के गोचर की भूमिका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण मानी गई है। गुरु का वक्री होना व मार्गी होना भी हमारे जीवन में बहुत महत्व रखता है। तेरह सितंबर 2020 से पहले गुरु अपनी वक्री अवस्था में चल रहे थे, किंतु तेरह सितंबर से गुरु मार्गी हो चुके हैं और गुरु का मार्गी होना सभी जातकों के लिए जीवन में बहुत खुशियां लेकर आता है। अभी गुरु धनु राशि में यानी अपनी स्वयं की राशि में गोचर कर रहे हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। किंतु 20 नवंबर से गुरु का गोचर धनु राशि से मकर राशि में हो जाएगा, जो कि गुरु की नीच राशि है और यहाँ पर गुरु 5 अप्रैल 2021 तक रहने वाले हैं। और शनि के यहाँ पर पहले से ही मौजूद होने के कारण से गुरु का यहाँ पर नीच भंग भी हो जाएगा और आपको गुरु के अशुभ फल की जगह शुभ फल ही प्राप्त होंगे। कर्क लगन के जातकों की कुंडली में गुरु का गोचर अभी छठे भाव में चल रहा है और 20 नवंबर से गुरु का गोचर सप्तम भाव में हो जाएगा। कर्क लगन वाले जातकों को गुरु के छठे भाव में होने के कारण शुभ फलों की प्राप्ति में जो दिक्कतें आ रही थी वह अब दूर हो जाएंगी, क्योंकि गुरु अब केंद्र में आ जाएंगे। यहाँ पर शनि पहले से ही शश योग बनाकर बैठे हैं, साथ ही शनि सप्तम भाव में दिग्बली भी होते हैं और अब शनि को गुरु का साथ भी मिल जाएगा। इसलिए 20 नवंबर से कर्क लगन के जातकों को बहुत ही शुभ फलों की प्राप्ति होने वाली है। कर्क लगन के जातकों की अपने जीवन साथी से चल रहे मनमुटाव दूर होंगे और यदि आप अनमैरिड हैं तो आपकी शादी के योग भी बनेंगे और आपके रिश्ते आने शुरू होंगे और इस समय में निश्चित ही आपका विवाह भी हो जाएगा। बिजनेस में आपके पार्टनर से भी आपको बहुत लाभ मिलेगा, चाहे वह आपका पार्टनर विदेश में ही क्यों ना हो, वह आपको बहुत लाभ कराएगा। आप यदि विदेश में सेटल होना चाह रहे थे तो उसके लिए भी आप ट्राई कर सकते हैं। यहाँ से गुरु आपके लाभ भाव पर दृष्टि डालेंगे और आपके द्वारा किए गए कार्यों का बहुत जल्दी लाभ आपको मिलेगा। आपकी मान प्रतिष्ठा व सम्मान भी बढ़ेगा, आपके कार्यों की तारीफ भी की जाएगी। आप यदि जॉब में हैं तो निश्चित ही इस समय में आपके प्रमोशन के योग भी बनेंगे। गुरु की सातवीं दृष्टि सीधी आपके लगन पर होगी। आपका स्वास्थ्य इस समय में उत्तम रहेगा। आप स्वयं को बहुत कॉन्फिडेंट व एक्टिव महसूस करेंगे। आप वेल मेंटेन व पॉजिटिव भी रहेंगे। गुरु की नौवीं दृष्टि पराक्रम भाव यानी तीसरे भाव पर होगी। इस समय में आप में बहुत साहस भी होगा तथा आप बहुत फुर्तीले भी रहेंगे। आप किसी स्पोर्ट्स में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं तथा अन्य कलात्मक कार्यों में भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं या अन्य किसी साहसिक कार्य को भी आप अंजाम दे सकते हैं। भाई बहनों का भी पूरा सपोर्ट आपको इस समय में प्राप्त होगा।
तो दोस्तों, ये था कर्क लगन के जातकों के लिए गुरु के गोचर के प्रभाव। आपको यदि ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक अवश्य करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।